भोपाल में जो इन दिनों ZIFF LIFF festival, the great Indian film and literature festival चल रहा है और उसका चैप्टर 2017 है ये, उसमें बहुत नामचीन देश के साहित्यकार, कवि, अभिनेता, इन सब का राजधानी भोपाल में जमावड़ा हुआ है। और राजधानी भोपाल एक तरह से संस्कृति का एक बहुत अहम केंद्र रही है। भारत भवन जैसे कला केंद्र यहाँ रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ देश के ही नहीं बल्कि मैं उनको बेहिचक कह सकता हूँ कि आ, वो पूरे हिंदी के विश्व फलक पर एक सुप्रतिष्ठित कवि हैं, अशोक चक्रधर जी। मैं बहुत स्वागत करता हूँ अशोक जी आपका। जी, सबसे पहले हिंदी कविता की जिस तरह की धारा का आपने प्रतिनिधित्व किया है और मंचों पर उसको लोकप्रियता के शिखर पर पहुंचाया है, उस कविता के भविष्य को आप किस तरह देखते हैं और आपको लगता है कि वो बहुत उज्जवल है? जिस जिस समय आप युवा हैं, युवा आप अभी भी हैं, आपकी प्रखर वाणी अभी भी उस तरह है, किस तरह आप देखते हैं इस कविता को आगे बहते हुए?
कविता वह स्रोतस्विनी है जो कभी न थमेगी जब तक मनुष्यता बह रही है। जब मनुष्य नहीं रहेगा तब कविता नहीं रहेगी। और मैं मानता हूँ जब से मनुष्य है तब से कविता है। तो मैं किसी भी कविता का पुरस्कर्ता नहीं हूँ, मैं उसका उद्गम नहीं हूँ। मेरा सौभाग्य है कि पिछले पाँच छः दशक से उसका मैं साक्षी रहा हूँ, बचपन से रहा हूँ। बाल कवि के रूप में रहा, किशोर कवि के रूप में रहा, फिर अध्येता बन गया, पाँच सात साल विलग रहा तो गोष्ठियों में गया, लघु पत्रिकाओं में गया। फिर जो नया श्रोता मिला मुझे, नया पाठक मिला, तो आपकी कविता बदलती है, कविता का की बुनावट बदलती है। जब आप आते हैं ना, जब आप स्वयं अपने लिए लिखते हैं या इसलिए लिखते हैं कि आप पढ़े जाएंगे, उसके बाद क्या प्रतिक्रिया होगी आपको पता लगा, लगा नहीं लगा, नहीं लगा, समीक्षा के माध्यम से लगा। लेकिन कवि सम्मेलन का मंच तो ऐसी चुनौती है कि तत्काल प्रतिक्रिया मिलती है और आपको पता लग जाता है। मैं बहुत ज़्यादा तालियां बटोरने का हामी नहीं हूँ, आपकी कविता हृदय में बैठ जाए वो ज़्यादा आवश्यक है। आप कहाँ बैठे, कैसे बैठे, वो गलत है। तो मैंने ये पाया कि ये कहना कि आ, हम हल्का इसलिए सुनाते हैं क्योंकि साहब श्रोता हल्का चाहते हैं, ये गलत है। पहले भी गलत था, आज भी गलत है और आगे भी गलत होगा। ये आप हैं जो उनको हल्की चीज़ें सुनाते हैं, सतह से गिरी हुई चीज़ें बताते हैं, आपके अपने सौंदर्याभिरुचि को उन पर आरोपित करते हैं और कहते हैं कि ऐसा चाहते हैं। बहरहाल कविता, जैसा कि आपने पूछा था, कभी समाप्त न होने वाली विधा है और वो सुविधा भी है। जब आप भर जाते हैं अंदर से और कुछ कहना चाहते हैं, तब वो कागज़ नहीं होता जिस पर आप लिखते हैं, वो पूरा समाज होता है जो उसे देख रहा होता है। जिस समय आपकी लेखनी कागज़ पर चलती है उस पर न जाने कितनी दृष्टियाँ मचलती हैं और बहुत सारी कविताएं खुद अपनी गुमनामी के अंधेरे में खो जाती हैं। बहुत सारी कविताएं ऐसी होती हैं जो अधबनी रह जाती हैं, सपनों की सीमा में ही समाप्त हो जाती हैं। आपने उनका वितान ताना लेकिन कागज़ नहीं मिला आपको, या अभिव्यक्ति का कोई और औजार नहीं मिला।
आपको क्या लगता है, व्हाट्सएप पे कई कविताओं के हम देखते हैं कवियों के नाम ही पता नहीं है, कहीं हरिवंश राय बच्चन जी का नाम लिख दिया, अशोक चक्रधर जी का नाम लिख दिया, वो कविता उनकी है। ये एक, एक, एक सोशल मीडिया की बेपरवाही है या लापरवाही है, जो भी है ये, लेकिन इस दौर में आपको लगता है कि कविता का स्तर वही है जो आपके युग में रहा है, या एक शाश्वत युग की बात कर लें उस युग में रहा है, या आपको लगता है कि सोशल मीडिया की इस आपाधापी में कविता भी कहीं कुछ गुमने की तरफ बढ़ी है?
मैं ये नहीं कहूँगा कि कविता घूमने की तरफ बढ़ी है, कविता घूमने की तरफ बढ़ी है। कविता घूम रही है। अब वो कविता आपकी है या किसी और कवि की है, वो तो घूम रही है। आपने अच्छा कहा कि मेरे नाम से या हरिवंश राय बच्चन के नाम से या किसी भी नाम से वो देते हैं, पर मेरा अनुभव भिन्न है कि नाम से नहीं देते, वो नाम ही नहीं देते किसकी है। मेरी अनेक कविताएं या मेरे अनेक प्रसंग व्हाट्सएप पे यात्रा करते हैं तो उसमें नाम का उल्लेख नहीं होता। ओम प्रकाश आदित्य की एक कविता गोरी बैठी छत पर, उसमें लोग अपने क्षेपक भी डालते रहे, अपनी भी जोड़ते रहे और आदित्य जी का मूल खाका भी बना के रखे। तो सोशल मीडिया एक संक्रमण के दौर में है। संस्कृति, हम आ, अपने आप को उस अभिव्यक्ति की छटपटाहट में जीने की बाध्यता का योग समाप्त कर चुके हैं कि संपादक महोदय ने खेद सहित वापस कर दी रचना। अब संपादक को भेजनी नहीं है, आपका अपना ब्लॉग है, आपका अपना Facebook पेज है और आपके चाहने वाले हैं, और आप एक चार लाइन लिखने के बाद में फट से लाइक्स की प्रतीक्षा करेंगे, कितने लाइक किया, कितने लाइक मिले। तो आपका जीवन उस कविता और उस कविता से प्राप्त होने वाली प्रशंसा में घूमता रहा। जो भी सोशल मीडिया है, Facebook है, Twitter है, व्हाट्सएप है या लिंक्डइन है या जो भी और आपके मीडियम है, न्यू मीडिया जो है, उसने क्या किया है कि पहले कविता के वृक्ष होते थे, कविता के बरगद होते थे, अब कविता की बड़ी फसल है। कवि बढ़े हैं, बहुत ज़्यादा बढ़े हैं, हर कोई कवि बन गया है और उसके अंदर होता है कवि, मैं मानता हूं कि उसके अंदर कवि होता है, लेकिन क्या नहीं होता है, उसके अंदर शास्त्र का ज्ञान नहीं होता है, उसके अंदर छंद का ज्ञान नहीं होता है, उसके अंदर भाषा की न्यूनतम आवश्यकताओं का भी ज्ञान नहीं होता है। तो जो अनुभव संपदा हम एक कवि से महसूस करते हैं कि वो पढ़ा लिखा आदमी होगा, उसने किताबें नहीं पढ़ी होंगी तो ज़िंदगी पढ़ी होगी, या उसने अन्य कवियों को पढ़ा होगा, तो यहाँ मैं पाता हूँ कि अपने आप को अभिव्यक्त करने की बस एक ललक है। वो ललक जो उससे पहले होनी चाहिए वो कहीं खो गई है।
अब हिंदी कैसी होगी? क्या टेलीविज़न जिस तरह की भाषा बोल रहा है वो हिंदी होगी? और हिंदी अंग्रेज़ी की तरह कई बार बोली जाती है तो बहुत चुभती है, बहुत खटकती है। आपकी हिंदी हम सुनते हैं लावण्यमयी, प्रवाहमयी, तो ऐसा लगता है कि वाह अद्भुत हिंदी है, संस्कृत की भगिनी है, कितना सुंदर सब कुछ है। आप किस तरह का एक भविष्य देखते हैं? इस पर बहुत खरा आप बोलने के लिए विख्यात हैं, खरा, किस तरह का भविष्य देखते हैं?
मैं मानता हूं कि भाषाएं जीवन के लिए होती हैं, जीवन भाषाओं के लिए नहीं होता है। आप जिंदा रहें, आप बात करते रहें, आप अपने मन की बात दूसरे मन तक पहुंचाते रहें, उसकी सुनते रहें और एक पुल बना रहे आपके और सामने वाले के बीच में। तो अभिव्यक्ति की शैलियाँ बदलेंगी, भाषा बदलेगी और उसको बदलने वाली बहुत सारी शक्तियाँ हैं, जिसमें सबसे बड़ी शक्ति है बाज़ार। बाज़ार भाषा को बदलता है। भाई जिस भाषा में ख़रीदार है, जिस भाषा में, उसी में तो दुकानदार बेचेगा। तो अब आ, मैं निराश बिल्कुल नहीं हूँ, क्योंकि आंकड़ों से भी देख लीजिए, हृदय से भी देख लीजिए और ज़माने में देख लीजिए कि हम जब हृदय की बात करते हैं, जब हम आत्मीयता की बात करते हैं, तो हिंदी अथवा हमारी स्थानीय मातृभाषा के अलावा कोई दूसरी भाषा नहीं होती है। हम सहज होते हैं। और जब हम व्यापार की बात करते हैं, कारोबार की बात करते हैं, उद्योग और तकनीक की बात करते हैं, तो वहाँ फिर अंग्रेज़ी आ जाती है। तो अंग्रेज़ी से आक्रांत होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यही अंग्रेज़ी तो हमें आगे बढ़ा रही है, हमें रोज़गार दे रही है। अब हिंदी बदल रही है, इसलिए हिंदी एक नहीं है, हिंदियाँ अनेक हैं। एक हिंदी है मानक हिंदी, जो पुस्तकों में हम पढ़ते हैं या या टेलीविज़न पर या समाचारों में बोली जाती है, वो भी बदल रही है धीरे धीरे, क्योंकि सुनने वाले की समझ में नहीं आ रही तो वो अंग्रेज़ी का छौंक लगा देते हैं। और इस प्रक्रिया में हिंदी के लोक प्रचलित शब्द भी गायब होने लगे हैं। ये बुरी चीज़ है। लेकिन अगर आपकी बात समझ में आ रही है, अगर आप एक मानवीय धरातल पर एक दूसरे से जुड़ते हैं, तो भाषाएं भी अगर जुड़ रही हैं तो जुड़ने दीजिए। मैं आपसे कहूँगा भाषा को मिलाते हुए भी कि केस को क्राइम मत बनाओ, क्राइम पर केस करो। भेस को संन्यास मत बनाओ, संन्यास को भेस करो। रेस को जीवन मत बनाओ, जीवन में रेस करो। ऐश के महल मत बनाओ, जहां रहो ऐश करो। और अंतिम बात महत्वपूर्ण है कि फेस पर चेंज मत लाओ, फेस को चेंज करो। फेस पर चेंज मत लाओ, चेंज को फेस करो। तो जो परिवर्तन आ रहा है उसको स्वीकारो।
है ना। भाषा ख़राब होगी तो अच्छी भाषा लिखने वाले भी हैं, और ख़राब भाषा हमेशा से चलती चली आई है। मानक भाषा विश्वविद्यालय में पढ़ाई जा सकती है और विश्वविद्यालय जड़ हो जाएं तो विश्वविद्यालय की परवाह भाषा नहीं करती है, वो बदलती है और रचनाकार बदलता है, कवि बदलता है, नई भाषा आती है। अब देखिए नए उपन्यासों की भाषा, अब देखिए नई कविताओं की भाषा। हर बड़े नगर में ये प्रथा हो गई नगर के नाम से, Raipur literary festival, Dehradun literary festival, Lucknow literary festival, Mumbai literary festival. तो नाम अंग्रेजी में है, हम इसको साहित्योत्सव भी कह, कह सकते हैं। साहित्योत्सव भी सबकी समझ में आएगा, लेकिन मैं इसका अगर अरण्य रोदन करूं, साहब इसको साहित्य उत्सव क्यों नहीं कह रहे, मेरी नई पीढ़ी को अच्छा लगता है। हमने खुद अपने बच्चों को अंग्रेज़ी सीखने के लिए प्रेरित किया है। हमने कौन सा उनसे कहा कि भैया हिंदी, शुद्ध हिंदी बोलो। जब हमने देखा कि अंग्रेज़ी पढ़ के ही विकास कर सकता है, और जो कि सच्चाई थी, सारे बड़े पत्रकारों और बड़े हिंदी भक्तों के बालक सब अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ते। तो ऐसी स्थिति में अगर मैं साहित्योत्सव को लिट फेस्ट कहूँ तो मैं इनका स्वागत करता हूँ। और मैं देख रहा हूँ कि किसी भी मनोरंजन धर्मी कार्यक्रम में श्रोता होते हैं, प्रस्तुतकर्ता होते हैं, अपनी अपनी कला का कौशल दिखाते हैं, तालियां और वाह वाह पाते हैं। लेकिन ये जो साहित्योत्सव हैं, जो कला के विभिन्न फलकों को चिंतन का, चर्चा का विषय बनाते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। और यहाँ आप इस कामना में नहीं कि हर बार ताली बजेगी, तालियां बजाओ तालियां बजाओ, है ना, वो नहीं है। यहाँ प्रश्न हैं, उनके उत्तर हैं, खरापन है, पारदर्शिता है, तत्काल बुद्धि है, आत्मशुद्धि है। लेखक के लिए भी अपनी परीक्षा का अवसर है कि बच्चे ये चाह रहे हैं, तुम क्या लिख रहे हो इनके लिए, भाई दो इन्हें कुछ नया।
बहुत सुंदर बात आपने कही, बहुत धन्यवाद करता हूँ अशोक चक्रधर जी। ये थे अशोक चक्रधर, सुप्रतिष्ठित हिंदी के कवि, और उनसे बातचीत में पूरे समय निषेध और नकार कहीं नजर नहीं आते हैं। कैमरामैन मकरंद और आशीष के साथ शरद द्विवेदी, बंसल न्यूज़, जिफलिफ फेस्टिवल, लैकवी अशोक, भोपाल।